Welcome to Oxford Junior English Translation by Professor R.K. Sinha course. We will solve 201 Hindi to English translation exercises in this course. If you want to solve all exercises, then contact 9051378712. इस एक्सरसाइज का एक्सप्लेनेशन वीडियो के लास्ट में दिए जाएंगे। तो आइए करते हैं Oxford Junior English Translation exercise 96 of 201 translate into English. अब यहाँ पर हम लोग फॉर या सिंस का इस्तेमाल कैसे होता है, प्रयोग कैसे होता है, उसके बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले हम लोग कुछ एग्जाम्पल सॉल्व करेंगे, ठीक है, एक्सरसाइजेस, फिर मैं आपको कॉन्सेप्ट बताऊंगा। आपको करना क्या है, पहले खुद से सॉल्व करना है वीडियो को पॉज करके। अभी मैं संग संग आंसर बताऊंगा, उससे मिलाते जाइएगा। मैं 10 बजे से पढ़ रहा हूँ। I have, okay just wait, I have been reading since 10 o'clock. ठीक है, मैं 4 घंटों से पढ़ रहा हूँ। I have been reading for 4 hours. हम लोग सन 2015 से काम कर रहे हैं। We have been working since 2015. हम लोग 2 वर्षों से कोशिश कर रहे हैं। We have been trying for 2 years. तुम सोमवार से अंग्रेजी सीख रहे हो। You have been learning English since Monday. ठीक है, आप सुबह से गा रहे हैं। You have been singing since morning. आप लोग 2 दिनों से काम कर रहे हैं। You have been working for 2 days. वह 9 बजे से सो रही है। She has been sleeping since nine o'clock. वह तीन घंटों से सो रहा है। He has been sleeping for three hours. दो दिनों से वर्षा हो रही है। It has been raining for two days. मैं सुबह से व्यायाम कर रहा हूँ। I have been taking exercise since morning. वे गत साल से यहाँ रह रहे हैं। They have been living here since last year. मैं बचपन से यहाँ रह रहा हूँ। I have been living here since childhood. ठीक है, आइए सबसे पहले हम लोग वोकैबुलरी लिखेंगे, फिर मैं आपको कॉन्सेप्ट बताऊंगा। Oxford Junior English Translation Exercise 96 of 201 vocabulary. कोशिश करना टू ट्राई, सीखना टू लर्न, वर्षा होना टू रेन, व्यायाम करना टू टेक एक्सरसाइज, गत साल लास्ट ईयर, बचपन से सिंस चाइल्डहुड। ठीक है, आइए कॉन्सेप्ट की तरफ बढ़ते हैं। ठीक है, सब कुछ अच्छे से लिखिएगा, अच्छे से आप नोट्स बनाइएगा। फॉर या सिंस का प्रयोग, समय सूचक शब्दों के पहले फॉर या सिंस का प्रयोग होता है। फॉर का प्रयोग जब अवधि अर्थात कितनी देर से, कितने समय से दी रहती है, तब फॉर का प्रयोग होता है। जैसे उदाहरण देखिए, आधे घंटे से फॉर हाफ एन आवर, एक घंटे से फॉर एन आवर, दो मिनट से फॉर टू मिनट्स, चार दिनों से फॉर फोर डेज, बहुत दिनों से फॉर सेवरल डेज, वर्षों से फॉर ईयर्स, तीन वर्षों से फॉर थ्री इयर्स।
आगे देखिए, सिंस का प्रयोग कब होता है? जब निश्चित समय, किसी घड़ी, किस दिन, किस साल शुरू होने का समय, स्टार्टिंग पॉइंट दिया रहता है, तब सिंस का प्रयोग होता है। जैसे सोमवार से सिंस मंडे, सन 2016 से सिंस 2016, 9 बजे से सिंस 9 ओ क्लॉक, सुबह से, शाम से सिंस मॉर्निंग, सिंस इवनिंग, बचपन से सिंस चाइल्डहुड, गत साल, गत सप्ताह, गत महीने से since last year, since last week, since last month, या गत साल, गत सप्ताह, गत महीने। अगर ऐसे रहेगा गत साल तो सिंस लास्ट ईयर, फिर सप्ताह, वीक और महीने से मंथ। कल से सिंस यस्टरडे, कल सुबह से सिंस यस्टरडे मॉर्निंग। ठीक है, आइए कुछ और सॉल्व्ड एग्जाम्पल्स देखते हैं ताकि जितना ज़्यादा आप एग्जाम्पल्स देखेंगे चीज़ें और आपके लिए क्लियर होंगी। सॉल्व्ड एग्जाम्पल्स, मैं दो घंटों से पढ़ रहा हूँ। I have been reading for two hours. मैं दो बजे से दौड़ रहा हूँ। I have been running since two o'clock. अब देखिए यहाँ पे टाइम है टू, दो घंटों, टू आवर्स, तो फॉर लगाए। यहाँ बताया गया है कब से हो रहा है, दो बजे से, तो टू ओ क्लॉक। वह 2016 ईस्वी से इस स्कूल में पढ़ रहा है। He has been reading in this school since 2016, 2016 से। हम लोग 10 वर्षों से इस शहर में रह रहे हैं। टाइम फ्रेम है। We have been living in this town for 10 years. वह सुबह से लिख रही है। She has been writing since morning. ठीक है।